शर्मिला टगोर ने बॉल्ड बिकनी सीन्स के चलन को अलग ही परिभाशा दी थी जिसके बाद तो जैसे बिकनी का ट्रेंड ही चल पड़ा था यू तो बॉल्ड इंडस्ट्री में दौर कोई भी हो नया ट्रेंड तो बन ही जाता है लेकिन एक दौर ऐसा भी था जब फिल्मों में अक्टरिस का बिकनी पहनना किसी बवाल को न्योता देने से कम नहीं था उस दौरान भी बॉल्ड में ऐसी बोल्ड आक्टरिस देखने को मिली जिने किसी बवाल से कभी दर नहीं लगा ऐसी ही एक आक्टरिस थी शर्मिला टगौर शर्मिला तब जबरतस सुर्खियों में आ गई थी जब उन्होंने अपनी एक फिल्म में बिकनी सीन दिया था वहीं सिर्फ शर्मिला ही क्यों बॉलिवुड में गुजरे जमानी की कई आक्टरिस ऐसी बोल्डनेस दिखा चुकी है आगे जाने ऐसी ही कुछ एक्टरिस के बारे में शर्मिला टगौर ने एक बार नहीं कई बार बिकनी सीन और फोटो शूट करवा चुकी है फिल्म एन इवनिंग इन पैरिस में शर्मिला टगौर के बिकनी सीन्स को जबरतस सुर्खिया मिली थी टिम्पल का पाड़िया भी बिकनी में फोटो शूट करवा चुकी है वहीं इन तज़्वीरों को देखकर ये मानना पड़ेगा टिम्पल भी बिकनी में कुछ कम खुबसूरत और बोल्ड नहीं लगती थी अपनी बोल्डनस के चलते इंडस्ट्री में अलग पहचान बनाने वाली अभी नेत्री जीनत अमान भी उस दौर में बिकनी फोटो शूट से हंगामा मचा चुकी है फिल्म राम तेरी गंगा मैली में बेहद बोल्ड सीन देने वाली अभी नेत्री मंदाकनी की ये तज़वीर भी काफी चर्चाओं में रही थी अपने डांस मूव्ज और बोल्ड अंदाज के लिए पहचानी जाने वाली हेलन भी बिकनी फोटो शूट करवा चुकी है इस दोर में हेलन की बोल्डनेस की खूब चर्चाएं थी गुजरे जमानी की दिगज अक्ट्रेस राखी का भी अपना अलग ही अंदाज था ब्लाक बिकनी में उन्होंने वाकई कहर डाया था अभिनेत्री श्रीदेवी ने अपने शानदार करियर में अक्टिंग के साथ-साथ बोल्डनेस के मामले में भी बड़ी से बड़ी अक्ट्रेस को टक कर दी है वो कुछ फिल्मों में मोनोकिनी में पोस देती नजर आ चुकी है कर दो कुछ खिर नहां पुछ इस दुछ जबने स्विल्मों में इसकार बड़ी अजर नहां वोल्डनेस के साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-सा सकार्णिया फिल्यान-पावावार के बड़ा।